सो हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में हम अब तक electrical design of transmission line में जितने भी हमने फार्मूलेज देखे हैं उनको एक बार रिवाइज़ करेंगे। तो चलिए मैं जल्दी से वीडियो स्टार्ट कर लेता हूँ और जल्दी जल्दी हम सारी चीज़ों को देखते चलेंगे, क्योंकि बस हमें बस इन्हें देखना है रिवीजन पर्पज़ के लिए। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपना फार्मूला जो था, पहला स्टार्ट हमने किया था कि रेसिस्टेंस, जिसका फॉर्मूला हमने लिखा था resistance of transmission line का रो एल बाय ए। और रेजिस्टेंस से हमारा क्या मतलब था यहाँ पर, तो जो Transmission के लिए हमारा conductor यूज हो रहा है उस conductor की वो प्रॉपर्टी जो कि उसमें करंट को फ्लो का अपोज करती है उसे हम रेजिस्टेंस बोलते हैं। तो यहाँ पर उस रेजिस्टेंस का ये फॉर्मूला है। और जबकि इसका अगर यूनिट की बात करें तो ओम होती है इसकी यूनिट। और अगर फिर वहीं उसी में हमने देखा था उसी के नीचे कि temperature का क्या इफेक्ट पड़ता है temperature उस रेसिस्टेंस पे, जिसमें हमने क्या देखा था कि फॉर्मूला कुछ इस तरह से था, R two equals to R one और फिर यहाँ पर ब्रैकेट में वन प्लस में alpha one T two minus T one. यहाँ पर टी टू और टी वन जो हमारा temperature को शो कर रहे हैं, टी वन हमारा इनिशियल temperature है, मीन्स जिस पे हमें आर वन पता है वो वाला temperature है, और टी टू हमारा अब जो इंक्रीज़ हो गया या फिर डिक्रीज़ हो गया जो भी है वो हो गया, वो सेकेंडरी जो हमारा temperature है वो है। और अल्फ़ा वन हमारा शो कर रहा है हमारे temperature कोफिशिएंट को, जो कि हमारा इस temperature पे होगा जो टी वन temperature था उस पर। तो इन सब की वैल्यू जब हम यहाँ पर पुट करेंगे तो हमें एक are to की वैल्यू मिल जाएगी। अब यहाँ पे बात आती है कि बस कि अल्फ़ा वन ही एक, एक ऐसा टर्म है जिसकी हमें पता नहीं कि वैल्यू कैसे आएगी, तो उसके लिए हमारे पास एक अलग से फॉर्मूला है। तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे अल्फ़ा नोट टी वन। अब अल्फ़ा नोट क्या है हमारा, अल्फ़ा नोट जो है temperature कोफिशिएंट है उस conductor का जो मटेरियल यूज हो रहा है वहाँ उसका जीरो डिग्री सेल्सियस पे। तो अब हम अल्फ़ा वन की भी वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे और टी वन ये सेम हमारा ये वाला temperature है, ठीक है। तो ये हो गया अल्फ़ा वन की वैल्यू के लिए। अगर हम बात करें उसके बाद हमने देखा था Flux linkage और उसके बाद इंडक्टेंस के बारे में। तो इंडक्टेंस के लिए अगर हमने देखा फॉर्म क्या था, अगर मैं बात करूं किसी conductor के इंडक्टेंस से क्या मतलब है मेरा, तो इंडक्टेंस किसी चीज़ conductor का वो शो करता है कि उस conductor का जो इंडक्टेंस होगा ना, उसकी वो एबिलिटी जिसकी वजह से ये क-, उसमें करंट के चेंज होने का अपोज करता है, वो हमारा इंडक्टेंस कहलाता है। तो मैं अगर आपको इसके बारे में बेस-, बेसिक से एकदम देखना है तो आप मेरी इस, अ, जो एक बेसिक वाली वीडियो है इस चैप्टर से मैंने स्टार्ट करने से पहले डाली थी, चैनल पे, वो देख सकते हो जाके। और तो यहाँ पर मैंने एक conductor बना लिया मान लो, तो जिसमें इसे एल लेंथ दी थी और यहाँ से मान लो करंट आई फ्लो हो रहा है। तो यहाँ पर दो फ्लक्स होता है, एक तो इस conductor के देखो जो फ्लक्स सेटअप होगा वो ऐसे सेटअप होगा। अब इसका जो फ्लक्स अंदर की साइड है उस अंदर की साइड की वजह से जो Flux linkage होगा और उस internal जो Flux linkage है इसका, उसकी वजह से जो इसमें, उसकी वजह से जो इसके इंडक्टेंस में कंट्रीब्यूशन हो रहा होगा ना, वो हमारा कहलाएगा internal inductance due to internal flux linkage, ऐसे करके। और फिर जो external flux है तो वो कहलाएगा हमारा external inductance due to external flux linkage, ठीक है। तो अगर हम देखें तो हमें इंडक्टेंस की वैल्यू कैसे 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 निकाली थी। सबसे पहले हम इससे बेसिक से चल रहे थे तो एल पे कैसे पहुंच रहे थे, तो एच सबसे पहले हमारा आ रहा था मैग्नेटाइजिंग फोर्स, जिससे हम अपनी मैग्नेटिक फील्ड डेंसिटी या फिर मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी पे जा रहे थे। बी क्या था हमारा ये मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी, जिसे हम मैग्नेटिक फील्ड भी बोल रहे थे कई बार। और इसके बाद हम पहुंच रहे थे अपने फ्लक्स के फॉर्मूले पे, तो फाई मैग्नेटिक फ्लक्स, उसके बाद हमारा साई मैग्नेटिक Flux linkage को शो कर रहा था ये। इसके बाद हम पहुंच रहे थे कहाँ पे, इंडक्टेंस पे, जिसे हम एल से शो कर रहे थे इंडक्टेंस। अगर मैं इनके बीच का रिलेशन की बात कर लूँ तो जल्दी से देखो, इसके और इसके बीच में रिलेशन क्या था हमारा, एक यहाँ पे परमिएबिलिटी एक टर्म आ रहा था बीच में, जिसे हम म्यू से शो कर रहे थे डिनोट। तो इसके और इसके बीच में एच और बी के बीच में हमारा रिलेशन था B equals to mu H, ठीक है। अब बी और फाई के बीच में जो हमारा रिलेशन था वो था phi equals to B A. अगर मैं बात करूं फाई और इसके बीच में जाई के बीच में क्या रिलेशन था, तो ये था psi equals to N phi. और अगर मैं बात करूं इसके और इसके बीच में क्या रिलेशन था हमारा, तो अब अगर मैं बात करूं कि ये क्या है हमारा, ये अगर इसकी बात करें तो वैसे तो हमने सब चीज़ देख रखी है, लेकिन इसमें अगर बात करें अच्छे समझने के लिए तो होता क्या है कि फाई क्या होता है हमारा magnetic field line passing through a surface, ऐसे करके होता है। और फिर साई क्या है हमारा, साई जो होता है Flux linkage होता है। मीन्स कि देखो कोई मान लो एक कोयल है ऐसे, और उसमें से फ्लक्स फाई ऐसे लिंक हो रखा है, और उसके कोयल के कितने टर्न्स के साथ लिंक हो रखा है ना, तो वो हमारा शो करता है कि क्या साई Flux linkage, ठीक है, कितने टर्न्स के साथ लिंक हो रखा है।
तो ऐसे हम पहुँचे थे अपने फाइनल इंडक्टेंस पे। तो हम जल्दी से अब देख लेते हैं इंडक्टेंस के फॉर्मूले। तो इसे मैं इधर साइड में कर देता हूँ और देखो, तो सबसे पहले हमने देखा था, हमारा टॉपिक था क्या, इसका फॉर्मूला आया था हमारा म्यू नॉट आई अपॉन में एट पाई। ऐसा भी हो सकता है कि मैंने इस म्यू नॉट की जगह जब मैंने डेरिवेशन कराई थी तो वहाँ पर मैंने ये लिख रखा हो, म्यू लिख रखा हो, तो कुछ खास नहीं है, मैं बता देता हूँ। म्यू इक्वल्स टू जो होता है हमारा म्यू नॉट म्यू आर होता है, और यहाँ पर म्यू की म्यू आर की वैल्यू जो है हमारी वन है, और इसलिए क्या हो जाएगा म्यू बराबर म्यू नॉट, इसलिए तो कोई सा भी हम यूज कर लेते हैं फिलहाल के लिए। ये एयर के लिए इसकी वैल्यू वन हो जाती है। तो अब आप बात करें कि लाइन मतलब इसके इंडक्टेंस की, ये internal flux की बात हो रही है जो इस conductor के इंटरनली जो लिंक करेगा उसकी। अब अगर उस जो इंटरनल लिंक कर रहा है फ्लक्स, उसकी वजह से जो इसका इंडक्टेंस होगा वो क्या होगा। तो अगर यहाँ पे बात करें सारी यूनिट हम देखेंगे पर मीटर पर मीटर में आती हैं। इसका मतलब ये था हमारा कि मैंने आपको वहाँ पे बताया भी था कि हम क्या करते हैं कि conductor के पर मीटर के लिए अपने पैरामीटर को कैलकुलेट कर लेते हैं, जैसे इंडक्टेंस हो गया, रेजिस्टेंस हो गया, कैपेसिटेंस हो गया, हम आगे भी देखेंगे। तो और उसके बाद जिस हिसाब से हमारा transmission line की लेंथ होगी उस हिसाब से हम उसमें मल्टीप्लाई करके कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारे flux linkage due to internal flux. तो अब उसके बाद हमने देखा था psi external is equals to integration R to infinity, और फंक्शन था हमारा mu naught I two pi x d x. तो ये फॉर्मूला था हमारा Flux linkage का। और इसके बाद क्या किया था हमने, अगर याद हो आपको तो क्या किया था, एक मान लो हमारा एक ऐसे conductor लिया था हमने, इसकी आर इसकी रेडियस ले ली थी और इसके बाहर एक हमने एक एम्पीरियन लूप ले लिया था ऐसे। तो मैंने क्या कहा था कि यहाँ से यहाँ तक मान लो अभी डी वन है और यहाँ से यहाँ तक डी टू है। तो ये लेके हमने इसका यहाँ पर वैल्यू लिमिट रख के लोअर लिमिट आर की जगह मैंने डी वन रखी और जो इसकी हायर डी टू है इसी स्ट्रिप के लिए जब निकाल लेते हैं तब के लिए हमारा क्या फॉर्मूला आया था इसी का। तो ये हमने इसलिए किया था कि हम बस एक इंडक्टेंस का आइडिया ले लें कि कैसे कितना आएगा, क्या टर्म आएगी उसके लिए। तो वो आया था हमारा कुछ external mu naught I two pi log D two by D one. और उसके बाद हमारा इसके इससे इंडक्टेंस का जो फॉर्मूला आया था एल एक्सटर्नल करके, तो टू इंटू में टेन की power minus seven log D two by D one. तो ये हमारा इंडक्टेंस का फॉर्मूला आया था और ये हमारा Flux linkage का फॉर्मूला आया था। लेकिन हम जब डेरिवेशन वगैरह में यूज कर रहे थे तो ये यूज कर रहे थे क्योंकि ये सब इसी से बन के आया था। तो इसकी अगर यूनिट की बात करूँ तो मैं वेबर पर मीटर, वेबर पर मीटर इसकी भी, और इसकी यूनिट हेनरी पर मीटर। तो ये था इसके बारे में टोटल। अब बात आती है कि भाई देखो ये internal का फॉर्मूला देख लिया हमने, ये एक्सटर्नल का देख लिया। अब अगर बात करें हम कि इस किसी conductor का अब टोटल Flux linkage क्या होगा, मीन्स internal flux linkage plus में external flux linkage. तो मैं डायरेक्ट फॉर्मूला लिखता हूँ अब उसका, साई टोटल, तो म्यू नॉट आई अपॉन में टू पाई वन अपॉन में फोर प्लस में integration R to infinity one by x d x, और इसकी यूनिट की बात करें तो वेबर पर मीटर, ठीक है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि इसके बाद हमने किया था inductance of single phase two wire line के लिए, तो वो देखते हैं क्या था। मैं पेज को पलट लेता हूँ। इंडक्टेंस ऑफ सिंगल, अगर अब यहाँ पर क्या देखा था हमने कि दो conductor थे ऐसे कुछ, ठीक है, इसके इसके बीच के हमने डिस्टेंस क्या देखी थी डी, और इनकी रेडियस हमने दोनों की आर मान ली थी। और अगर बात करूँ तो इसे हमने ए नाम दे रखा था, इसे बी नाम दे रखा था, इसमें से करंट हमने माना था आई ए है और इसमें से करंट आई बी फ्लो हो रहा है, और ये बैलेंस, इस पर बैलेंस लोड है, उस पर बैलेंस करंट फ्लो हो रहा है, ये सब हमने कंडीशन मान रखी थी इसकी। तो इसकी वजह से जब हमने क्या देखा था, फॉर्मूला जो आया था हमारा, मान लिया कि इसके फ्लक्स इस conductor के ऊपर जो टोटल इसका सेल्फ फ्लक्स प्लस में इसके जो है म्यूचुअल external flux जो है बी की वजह से वो जो आ रहा था हमारा, क्या आया था, कुछ इस तरह से आया था कि साई टोटल एट ए। हम देखते क्या है कि ए के लिए भी सेम फॉर्मूला होता है, बी के लिए भी होता है। अगर हम यहाँ पर ए हटा के बी लिख दें तो कोई दिक्कत नहीं है, बस यहाँ पर हमें अभी बताता हूँ क्या चेंज करना पड़ेगा। और mu naught I A upon में टू पाई वन अपॉन में फोर प्लस में लॉग डी अपॉन में आर, ये फॉर्मूला था वहाँ पर। तो मैंने क्या कहा था अभी, वेबर पर मीटर, कि ये तो देखो मैंने conductor ए के लिए लिखा है, मीन्स, अ, इसमें इसका conductor का खुद का सेल्फ, मीन्स इसका internal प्लस में external flux linkage भी है, और इस conductor बी की वजह से जो, अ, एक्सटर्नल म्यूचुअल फ्लक्स लग रहा है, इस, अ, लिंकेज है इस पर, वो भी है। तो अगर यही फॉर्मूला अगर बी के लिए भी लिखेंगे तो कुछ नहीं होगा, बस यहाँ पर बी, साई टोटल बी और फिर यहाँ पर, अ, म्यू नॉट आई बी लिख लेंगे और सब सेम ही रहेगा, डिस्टेंस डी ही रहेगी इससे भी, रेडियस इसकी भी आर मान रखी हमने, कोई दिक्कत ही नहीं है फिर। तो अगर अब बात करूँ मैं कि इसका इंडक्टेंस क्या आएगा conductor ए का, तो वो आया था हमारा कुछ इस तरह से, टू इंटू में टेन की पावर माइनस सेवन, वन अपॉन में four plus log E D upon में आर।
ठीक है। और अगर मैं लूप इंडक्टेंस, लूप मीन्स दोनों conductor का बात करूं तो लूप इंडक्टेंस को मान लो मैं इससे शो कर रहा हूँ, तो हमारा लूप इंडक्टेंस बस कुछ नहीं था, इसके अंदर हमने दो की ओर मल्टीप्लाई कर दी थी दूसरे conductor के लिए, इसका ट्वाइस हो गया था ये। तो अगर मैं इसकी यूनिट की बात करूँ तो ये हेनरी पर मीटर, इसकी यूनिट हेनरी पर मीटर। इसके बाद हमने, अ, फिर देखा था inductance for three phase transmission line के लिए, तो यहाँ पर हमने कुछ इस तरह से देखा था, एक हमारा ऐसे डायग्राम बनाया था हमने, कंसिडर कर ली थी, और हमने माना था कि इसके ऊपर एक हमारा बैलेंस लोड लगा हुआ है, जिसकी वजह से इसमें से एक बैलेंस करंट पास हो रहा है, जो जिसके हमने क्या देखा था I A plus I B plus I C equals to zero हो गया था, ठीक है। वो तो वहाँ पर हमने सब कर लिया था। तो हमारा इसकी अब बिना किसी कंडीशन के, मीन्स ना हमने सिमेट्रिकल माना ना हमने अनसिमेट्रिकल माना, उसे उसके पहले हमारा जो फॉर्मूला आया था फ्लक्स का वो क्या आया था वो लिखता हूँ मैं जल्दी से। अभी जबकि हमने कोई कंडीशन नहीं मानी थी, ना सिमेट्रिकल ना अनसिमेट्रिकल। सिमेट्रिकल से मेरा मतलब क्या है कि उसमें हमने क्या किया था, डी वन डी टू और डी थ्री को एक, एक ये मान लिया था कि ये तीनों इक्वल डिस्टेंस है, और ये अनसिमेट्रिकल मतलब ये था हमारा D one D two D three को हमने अनइक्वल मान लिया था। और सिमेट्रिकल स्पेसिंग से क्या मतलब है मेरा कि डी वन जो बराबर है मेरा डी टू के, और डी टू बराबर है मेरा डी थ्री के, और डी ये बराबर है हमारा डी है किसी के, ठीक है। तो यहाँ से हमारा जो फॉर्मूला आया था, अब क्या गया इस कंडीशन से और इसे सिंप्लीफाई कर लिया इस फॉर्मूले को, तो हमारा यहाँ से आया। अब यहाँ से देख रहे थे हम कि आई ए कॉमन ले सकते हैं, तो मैं यहाँ पर आई ए कॉमन भी ले लेता हूँ इसमें। और अगर बात करूँ मैं इंडक्टेंस के फॉर्मूले की, तो इंडक्टेंस का फॉर्मूला हमारा आया था यहाँ से। अगर मैं यूनिट की सबसे जल्दी से बात कर लूँ तो यहाँ भी हमारी यूनिट जो थी वेबर पर मीटर, वेबर पर मीटर, और यहाँ पर जो इंडक्टेंस का था हमारा हेनरी पर मीटर। ये थी हमारे सिमेट्रिकल केस के लिए। तो अभी हम यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हैं जल्दी से कि हमने देखो ये हमारा टू conductor था, टू दो conductor, यहाँ पर तीन conductor. जब स्पेसिंग यहाँ पर तीनों के बराबर थी तब के लिए देखते हैं कि भाई ना तो इसमें कोई, अ, जो हमारा ये फॉर्मूला है ये वाला देखो flux linkage, total flux linkage किसी conductor के अक्रॉस में, ये तो ए के लिए भी यही हो सकता है, बी के लिए भी यही हो सकता है। मैंने अभी आपको बताया क्या है, बस थोड़ा सा ये आई ए और आई बी चेंज करना है। सेम यही फॉर्मूला देखो यहाँ भी आ रखा है हमारा ये, और अगर हम इंडक्टेंस की बात करें एक conductor के अक्रॉस में, तो यही फॉर्मूला देखो ये भी आ रखा है। तो यहाँ पर हमने एक दो चीज़ देखी थी क्या, कि यही फॉर्मूला हमारा same same for L B and L C, ठीक है। और हमने ये भी यही फॉर्मूला देखा था किसमें, सिंगल फेज टू लाइन के लिए भी कुछ ऐसे ही फॉर्मूला देखा था, ठीक है, टू लाइन। तो दो चीज़ें यहाँ पे हमने ऑब्जर्व की थी। उसके बाद हमारी एक कंडीशन थी फॉर अनसिमेट्रिकल स्पेसिंग के लिए, तो मैं दूसरा पेज ले लेता हूँ, उस पर बताता हूँ आगे। मैंने क्या कहा, फॉर अनसिमेट्रिकल स्पेसिंग, इनके डिस्टेंस का जो मैंने बताया ये D one not equals to D two not equals to D three मान लिया मैंने, ठीक है। तब उस केस में, लेकिन अभी भी हमारा जो लोड है मीन्स वो बैलेंस ही है, करंट जो है हमारा बैलेंस ही फ्लो हो रहा है इसके अंदर से, बैलेंस करंट ही। तो उसकी वजह से क्या होता है कि जब डिस्टेंस बराबर नहीं होता तो इसकी वजह से हमारा इसके Flux linkage का फॉर्मूला भी डिफरेंट आता है, ठीक है। और डिफरेंट कैसे आता है वो इस D one D two D three पे डिपेंड करता है, इसलिए वो डिफरेंट हो जाता है। और अब जब इस इनके बीच का जो Flux linkage है वही डिफरेंट आ रहा है हर conductor के लिए, तो इनका इंडक्टेंस भी डिफरेंट हो जाता है, ठीक है। क्योंकि इंडक्टेंस का हमने फॉर्मूला देखा था L equals to psi upon में आई, जब साई डिफरेंट हो गया तीनों conductor के लिए तो एल तो डेफिनेटली हमारा होना था डिफरेंट। और अगर इंडक्टेंस डिफरेंट हो जाता है तो हम देखते हैं कि यहाँ पर लाइन में जो वोल्टेज ड्रॉप होता है वो भी डिफरेंट होने लगता है और रिसीविंग एंड पे हमें एक अनबैलेंस वोल्टेज मिलता है, जिसके लिए हम फिर हम ट्रांसपोजिशन करते हैं और फिर ट्रांसपोजिशन के बाद हम एक एवरेज इंडक्टेंस का फॉर्मूला निकालते हैं, वो होता है। तो चलिए हम जल्दी जल्दी देख लेते हैं सारी चीज़ों को। तो हमने ये फॉर्मूला देखा था साई टोटल ए का, मीन्स Flux conductor ए के लिए, जिसे हमने ड्राइव किया था। और इससे हमने फिर इंडक्टेंस का जब फॉर्मूला ड्राइव किया एक conductor ए के लिए, तो हमारा कुछ इस तरह से आ रहा था, हेनरी पर मीटर तो थी। उसके बाद हमने ऐसे कर लिया था कि सिमिलरली हमने एल बी और L means inductance of B inductance of C के लिए भी लिख लिया था हेनरी पर मीटर। Inductance of C unit यहाँ भी हेनरी पर मीटर। तो ये जो तीनों फॉर्मूला था हमारा, ये conductor का ट्रांसपोजिशन से पहले था, ठीक है। अब हमने क्या किया, कुछ इस तरह से मैं यहाँ पे छोटा सा बना देता हूँ ट्रांसपोजिशन के लिए।
अब ये conductor थे तीन हमारे, कुछ इस तरह ए बी सी, इनकी स्पेसिंग वगैरह हो रखी थी, जिसमें इसकी स्पेसिंग हमारी थी, इसकी तो यहाँ पर डी वन थी, यहाँ पर हमारी थी डी थ्री, यहाँ से यहाँ तक की थी हमारी डी टू। तो अगर मैं बात करूँ कि इनका ट्रांसपोजिशन किया कैसे था हमने, तो देखो पहले इसे यहाँ पे कनेक्ट करो, इसे यहाँ पे करो, इसे यहाँ पे, इसे यहाँ पे, उसके बाद इसे इधर, इसे इधर, हो गया इसका ट्रांसपोजिशन, ठीक है। और उसके अब ये ट्रांसपोजिशन के बाद जो क्या किया था हमने, तीनों का देखा था कि इंडक्टेंस जो है एवरेज हो जाएगा, तो हमने क्या किया था आफ्टर ट्रांसपोजिशन, तो हमने इन तीनों का एवरेज निकाल दिया था। तो क्या आया था हमारा, मैं मान लो लिख लेता हूँ, फिर यही इंडक्टेंस जो है ना ए बी सी तीनों conductor के लिए होगा इंडक्टेंस, यही यूनिट हेनरी पर मीटर। तो अभी हम इन फॉर्मूलों को तो नहीं देखते, बस इन फॉर्मूलों से काम चलाते हैं, इस वाले से, इसके लिए अनसिमेट्रिकल के लिए, क्योंकि तीनों conductor की जब जरूरत पूछ कर पड़ेगी तो हम यही फॉर्मूला यूज कर लेंगे। और यहाँ पर जो ये वाली टर्म है हमारी, ये वाली, इसे हम इक्वालेंट इक्विलेटरल स्पेसिंग करके बोलते हैं इसे। और अभी देखेंगे नेक्स्ट जो वीडियो होगी हमारी, जिसमें हम देखेंगे concept of self GMD and mutual GMD। तो उसमें क्या देखते हैं हम कि यही हमारा जो है म्यूचुअल जीएमडी का कंसेप्ट यहीं से आएगा हमारा। जब हमारा ये अनसिमेट्रिकल स्पेसिंग होगी वहीं से हमारी इसकी वैल्यू आती है। तो अब देखते, वो अगली वीडियो में हम देखेंगे अच्छे से। I hope आपको जितना अब तक हमने पढ़ा है इसमें कहीं भी कुछ डाउट नहीं है। अगर फिर भी अगर इसमें आपको कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.